नमस्कार किसान भाइयों, Kisan Village यूट्यूब चैनल में आप सभी किसान भाइयों का स्वागत है। आज हम बात करेंगे बायर के larvin insecticide बारे में। यह कॉन्टैक्ट insecticide है। यह एक बहुत ही अच्छा ताकतवर कीटनाशक है, जिसे मैंने स्वयं ने ही बहुत सी फसलों में उपयोग किया है। इसका रिजल्ट मुझे अन्य बहुत से कीटनाशकों से फ़ायदेमंद लगा है। आज हम आपको इसकी मात्रा के बारे में, कीमत के बारे में, स्प्रे में होने वाली फसलों के बारे में और नियंत्रित होने वाले कीट के बारे में जानकारी देंगे कि आप इसे कब, कैसे और कौन-कौन सी फसलों में उपयोग में ले सकते हैं और कौन सी फसल में ये नुकसान कर सकता है, वह कहाँ इसका अधिक फ़ायदा आपको देखने को मिलेगा। पूरी जानकारी के लिए आपको वीडियो को पूरा देखना है। बायर के larvin कीटनाशक में थियोडिकॉर्ब सत्तर percent W P chemical composition पाई जाती है। इसे larvin के नाम से ही मार्केट में जाना जाता है। बहुत सी फसलों में इसका उपयोग कीटनाशक के लिए किया जाता है, लेकिन टमाटर, बैंगन, भिंडी, खीरा, आलू, मिर्च, अरहर, चना, मटर, सोयाबीन, कपास पर इसका बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। बहुत सी फसलों में जिनमें इनका स्प्रे से नुकसान होने की संभावना रहती है, जिसमें धनिया, अदरक, मूंगफली है। ये कॉन्टैक्ट कीटनाशक है। ये सभी तरह के इल्लियों, लार्वा, लटों, पत्ती छेदक, तना छेदक, फल छेदक इल्लियों को बहुत ही कम समय में इस दवा के संपर्क में आने पर नियंत्रित कर लेता है। सभी कीट और इल्लियों, लटों को विका, विकास दवा के संपर्क में आने पर एक साथ रुक जाता है। मुख्य तना छेदक, फल छेदक, पत्ता लपेट जैसी कीटों का नियंत्रण में इसका बहुत अच्छा रिजल्ट रहता है। ये दवा मार्केट में 100 ग्राम, 250 ग्राम, 500 ग्राम के पैकेट में मिल जाती है। स्प्रे के लिए 15 लीटर पानी में 20 ग्राम दवा का स्प्रे करना चाहिए। प्रति एकड़ में 150 लीटर पानी में 200 से 250 ग्राम दवा की आवश्यकता होती है। इसकी कीमत 100 ग्राम के पैकेट की कीमत ढाई सौ रुपये के लगभग और 250 ग्राम के पैकेट की कीमत 250 से 600 रुपये के लगभग होती है। आप सभी किसान तना छेदक कीट और फल छेदक और पत्ता लपेट की परेशानी के अंदर larvin कीटनाशक का स्प्रे करके लाभ ले सकते हैं। उम्मीद है आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक करें और अन्य किसान साथियों के साथ में शेयर ज़रूर करें और हमारे Kisan Village यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।